आज आसोज क्रश्न द्वितिया 22 सितंबर 2021 है आए उष्टी मार्ग की प्रधान पीठ नाथद्वारा इस्तित प्रभु स्रिनार जी के मंदे से आज की रागभोगव स्रंगार सेवा सहित प्रभुदर्शन करते हैं मुरार इपद पंकज स्फुरद मंदरे नूत कटां आज के प्रभु शुनार जी के दर्शन कर लेते हैं करता है आज प्रभु स्रीजी को एचिक स्रंगार धराये जाते हैं और एचिक स्रंगार के विशे में हम जानते हैं कि यह स्रंगार उन दिनों में धराये जाते हैं जिन दिनों के लिए स्रीजी की सेवा प्रणालिका में कोई स्रंगार निर्धारित नहीं होते हैं इसकी प्रक्रिया के तहत प्रभु स्री गोवर्धन धरन की प्रेरना सरो पर ही रहती है, जिसके तहत मोसम के अनुसार तत सुक की भावना से पुझ तिलकाय स्री की आज्या के अनुसार यह श्रंगार धराये जाते हैं। इस भावना से प्रभु स्रीजी को आज पिछोड़ा वो कत्रा का शंगार धराया जाता है। इन दिनों प्रभु स्रीजी की सेवा प्रणालिका में दान लीला की सेवा चल रही है। जिसमें प्रभु को दूदगर की विशिष्ट सामगरिया रोगाई जा रही हैं तो नित्य सांजी दर्शन भी हो रहे हैं। जिसके तहत प्रभु स्रीजी के मंदिर में कमल चोक इस्तित हाती पोल की दहलीज पर आज कुमुदवन वहुलावन गाय सीहं मिलाप की सांजी बनाई जाती है। हलके से भावकीर्तन के साथ दर्शन करते हैं। आएए सबसे पहले प्रभु स्रीजी की साज सेवा के दर्शन कर लेते हैं। आज श्रीजी के पार्शो भाग में भीरोजी रंग की मलमल की पिछवाई सजाई जाती है। विशेश्ता यहा है कि यह पिछवाई रुपहरी जरी की किनारी के हाशिया से सूसजित होती है। पिछवाई के साथ साथ प्रभु स्रीजी के समुख पद्राय जाने वाले खंडपाट पर भी ऐसे ही वस्त्रों की बिछावट की जाती है। इसके अलावा अन्य साज में प्रभु के समक्ष गादी, तक्या, चरंचोकी, पढगा आदि पद्राय जाते हैं जिन के साथ तरष्टी एवं खेल के साज भी पद्राय जाते हैं। गादी, तक्या एवं स्वर्न जडित चरंचोकी पर सफेद बिछावट की जाती है। प्रभु के समक्ष स्वर्न जडित दो पढगा जी पद्राय जाते हैं। इन में से एक पर बंटा जी वह दूसरे पर जारी जी पद्राय जाती हैं। तो सन्मुक में धर्ती पर चांदी की त्रिष्टी जी धरी जाती हैं। और जो खेल के साथ प्रभु के संद्मुख पधराये जाते हैं, जिसमें आज पट फिरोजी रंग का और गोटी चांदी की बाग भकरी वाली पधरायी जाती है, प्रभु स्री जी को आज धराये जाने वाले वस्त्रों के दर्शन करते हैं, आज प्रभु को फिरोजी रंग क मलमल का पिछोड़ा धराया जाता है इसकी विशेषता यहा है कि यहाँ पिछोड़ा रुपहरी किनारी से सजा हुआ होता है लेकिन किनारी द्रश्यमान नहीं होती है क्योंकि पिछोड़ा के किनारों को मोर दिया जाता है वहीं प्रभु स्रीजी को धराय जाने वाले ठाड़े वस्त्र आज शामरंग के धराय जाते हैं अब प्रभु स्रीजी को आज धराय जाने वाले श्रंगार आभरन के दर्शन करते हैं आज प्रभु को मध्य का अर्थात गुटनों तक का हलका शंगार धराया जाता है इसमें कंठहार, बाजु बंद, पोची, हस्त साखला, कड़े, मोद्री काएं आजी सभी आबरन धराये जाते हैं और यह सभी आबरन मानक से सिद्ध किये हुए होते हैं प्रभु स्री जी की स्री मस्तक के संगार धर्शन करें तो आज प्रभु को फिरोजी रंका दुमाला धराया जाता है दुमाला के उपर सिर पेच भीम सेनी कत्रा एवं बाई और शीष फूल धराये जाते हैं श्री कर्ण के श्रंगार दर्शन करें तो प्रभु को आज लोलक बिन्दी वाले कर्ण फूल धराये जाते हैं वहीं फूल घर की सेवा के तहद आज गुंजा माला के साथ श्वेत, गुलाबी, वपीले पुश्पों की रंग बिरंगी फूल पत्तियों की कलात्मक थाग वाली दो माला जी धराये जाती हैं और जैसा कि हम जानते हैं प्रभु स्रीजी के स्रीहस्त में एक कमल की कमल छड़ी धराये जाती हैं कमल चड़ी के साथ लहरिया के वेनुजी धराये जाते हैं और कटी पर प्रभु को वेत्र जी धराये जाते हैं, जिन में एक वेत्र जी स्वर्न से सिद्ध कीवे हुए होते हैं। प्रभु के स्री चर्णों के दर्शन करें तो पैंजनिया, नूकपूर वविच्छिया आभरन से मिलवा धराये जाती हैं। इन सभी सुन्दर वस्त्रों, श्रंगारों, आभरनों से अलंकृत प्रभु स्री जी को आज आरसी, नित्यवत, चांदी वाली ही दिखाई जाती है। आईए, अब प्रभु स्री जी की एक और विशिष्ट सेवा, राग सेवा का अवलोकन करते हैं। जिसके तहत, मंगला में आज, दान कल बनी आज, राजभोग में, यहां अब का हे को दान, और आज दधी कंचन मोल भई, आरती में, सब मिल गई लाडली, शयन में, गर्व सहेली गुजरिया, मान के पद में, आज नी की बनी राधी का, पोडवे के पद में, कुंज में पो जारी कीर्तनों का गायन किया जाता है, प्रभु स्री जी को भोग सेवा के तहत, दूद घर, बाल भोग, शाक घर, वह रसोई में सित्ध की जाने वाली सामग्रियों का नित्यनियमा अनूसार भोग रखा जाता है, वहीं पान घर की सेवा के तहत, प्रभु को तामूल अरोगाय जाते हैं, तो मंगला, राजभूग, आर्तियों, शैन दर्शनों में प्रभु की आर्ति उतारी जाती है, जय स्री कृष्ण अब कुछ दर्शन करते हैं पुष्टी स्रिश्टी से आज दधी, कंचन मोल भई, राग, नूर सारंग, ताल, त्रिताल स्रिशन के जद कुछ दर्तियों, तो मैं पुण कंचन मोल भाई आज डदी कंचन मोल भाई आज डदी कंचन मोल भाई जाद दी कौँ ब्रमादे कहीं। जादिकों ब्रह्माधिक इच्छत ग्वालन माधदः आजिगदी कंचन मोदवाई यही कंचन मोदवाई आजिगदी कंचन मोदवाई दादिके पलके दूलरी दी याशुमाति काबर वाई याशुमाति काबर वाई आजिगदी कंचन मोदवाई याशुमाति काबर वाई आजिगदी कंचन मोदवाई नंद दास को था पूर बरबट प्रीतन यी आज़ ददी कंचन मोल भई आज़ ददी कंचन मोल भई आज़ ददी कंचन मोल भई परमानंद दास को था पूर बरबट प्रीतन यी आज़ ददी कंचन मोल भई कंचन मोल भई आज़ ददी कंचन मोल भई कंचन मोल भई कंचन मोल भई ददी कंचन मोल भई आज़ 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 आए हूं अकेली साज़ कंचन मोल भई आज़ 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 अंचन मोई अकेली आज़ आज़ साथे के पोशुमन बरकत वन गोर में है साथे के पोशुमन बरकत वन गोर में है साथे के पोशुमन बरकत वन गोर में है तरी प्रुचटार बराऊंगे तरी प्रुचटार बराऊंगे मेरते बचायने आई हुं अकेही आज साधी के उसुह लेनन बलौ मिलन गयोर दुमोर पे जाते दार आये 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 चपला चमार कर चाय कर साधी दे डरत हों अरे नीर मोही आये आये संगर क्यों ने लगाय ने सुरे दाज मर्देन बोहन तुम कहा बेदे हो सुजाए ने सुरे दाज मर्देन बोहन तुम कहा बेदे हो रुजाए ने मुच्छाण मान तज सयान सुजाण मान तज सयान राम नीरिम उलखाय ने हाये आये आये लिहाज साधी पोशु मतेन बनों बिद कह योर कुम पै जाते बरगार अल्की मी अकेरी आज जाने केरे सुसुबर अनों की तर्ण कयों तुमों पे जाते बरगार अल्की मी तर्ण के जिए ज़ागी मी फूसुवर चर्मला चर्मल कर जाज जानी देडरा तको तार थेरा कोई अलगत नाव जोना दगाया देड़ हो तार थेरा कोई अलगत नाव जोना देड़ जोना देडरा थेरा कोई अलगत नाव जोना देड़ कुई जर जर आयाये, राही। कुई परोबी लगजो तुमों में जागश तो कुई आर रगाये। जागश तो कुई जागश तो कुई आर रगाये। झाल झाल आज के लिए पस इतना ही कल फिर मिलेंगे देखते रहें दिवे शांकनाद अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में बताइए एवाम इस वीडियो को अधिक सधिक शेयर कीजे जिवे शांकनाद के लिए संपाद क्रिष्ण का नहीं आसनाटि के साथ भाविका जोशी, केलाश पालिवाल, कुल्दीप शर्मा, कमलेश पालिवाल, अनिरुद देवपूरा, कांक रोली से, गोरो पालिवाल, और नागपूर कीर्दन समाच से, श्री गिर्दर गोपाल जी मापावला, श्री रवी गोपाल जी मापावला, एवं केतन भाई ककड़ की प्रस्तुती, जय श्री क्रिष्ण